भाजम भारत की अध्यात्विक नगरी कासी जिसे बरतमान में वरार्ति का जाता है वहाँ इस्तित कासी बिस्टनाद मंदिर जो भगबान सिव को समर्पित एक प्रिसिद हिंदू मंदिर है उसके भब और दिब कारी डोर में उपस्तित हैं हिंदू göre सबसे पवित्थ तीरतिस्तनों में से एक भगबान सिव के बारा जितल्लिंग मंदिरं में से एक ए मंदिर गंगा के पश्चमी तठपर इस्तित है और मंदिर के मुख देउता को सिरी बिस्सुनात वा बिस्षिस्टर के नाम से जाना जाता है जिसका साब्दिक अर्थ है ब्रह्मान के भगवान और मानता है कि इस मंदर के दर्सन करने और पवित्र गंगा में इस्तान कर लेने से मुच्च की प्राप्ति होती है और यहां लाखों की संक्या में सरदालू मन्नत पूरी करने के लिए भगवान विश्ष्षण नाद जी के दर्सन पूजन के लिए उपस्तित होते हैं ये मंदिर मुस्लिम सासकों द्वारा कई बार तोड़ा गया परंथ ये मंदिर नश्ट नहीं हुआ इसका अंतिम बार सम्राट औरंग जे ने इसको तोड़ कर इसके स्थान पर ज्यानबापी मस्जित का निर्माण कराया था पर धीरे धीरे ये मंदिर पुना अपने भब अदिप सरूब में इस्थापित हो गया है बर्स दोजार इकिस में भारत के सुष्षी प्रधान मंत्री नरंद मोदी जी की प्रेणा हुआ उत्तरप्रेस के मुखमंत्री महराज योगी आदित नाद जी के प्रेयासों से इस मंदर में कारीडोर का निर्माण हुआ पहले मंदर में दर्सन के लिए एक सक्री गली से लोग लाइन लगा कर जाते थे पर कारीडोर के निर्माण के बाद आप सुगम और स्वरचित दर्सन कर सकते हैं जब इस मंदर के कारीडोर को देखेंगे तो आप पाएंगे कि इस कारीडोर ने मंदर के अध्याद्मिक रूप को पुना इस्ताफित किया है और सब कुछ यहां बदल गया है पहले यह मंदर 3500 स्क्वेर फिट की परदी में था पर आज पांच लाक स्क्वेर फिट में यह मंदर का बिसाल कारीडोर फैला हुआ है और यहां पहुँचकर ग्यान भक्त का संचार होता है यहां लोग अपनी मन्नत पूरी करने आते हैं और इस कारीडोर में जो मंदर का बहवा उपुना बापिस आया है यहां बहती हुई गंगा जो कारीडोर का प्रवेश द्वार है यह असी घाटों को कासी विस्तनान मंदर से जोड़ता है भारत की अध्यात्विक नगरी बाराड़सी की भब्विता वा दिब्विता दर्सन पूजन गलियों में हर हर मादेव यह बताता है की स्वतंत भारत में इस मंदर ने अपना पुराना बहवा रूप पा लिया है गंगा के तर्थपा इस्थित सीडियों से चड़कर भगवान विस्विस्वर के दर्सन के लिए सरदालू कारीडूर से होकर पहुँच जाते हैं और दर्सन पूजन से अपनी मंदतें पूरी करते हैं सिवकी नगरी कासी जहांके हर कड़ कड़ में ग्यान भक्त और मूच का संचार होता है यह मंदिर भले ही लोगों ने विदेशिया अकराउन ते नस्ट करने की कोसिश की है पर यह पुना अपने भब दिप सरूप को पाता रहा है यहां बायू मार्क रेल मार्क सड़क मार्क से आसानी से पहुचा जा सकता है मंदिर में रुकने की